एक दुकानदार अपनी पत्नी की अचानक मृत्य के बाद वो अपने बेटे को छोटा सा बच्चा है उसको दुकान में लेकर रखने लगा दुकान में वो साथ में रखने लेगा अपने साथ क्यूंकि उसके देख़वाल के लिए कोई नहीं था वो दुकानदार सुभे जाते टाइम आपने बेटे को ले जाता और शाम को लोटते टाइम वो ले आता अब इसका जो बेटा जो है वो दुकान पे जाता जब कस्टमर आते तो उनको जबर्दस तंग करता वो क्या करता किसी की टोपी छीन लेता किसी का बैक छीन लेता किसी क पकड़ लता ये पकड़ लता तो जो जितने सारे customers उस दुकान में आते सभी उस बच्चे से तंग थे दुबारा नहीं आते एक बार आने के बाद यह बच्चा बहुत तंग करता है बोलके दुबारा नहीं आते तो यह दुकांदर का जो sale था वो धीरे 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 कम होने ल तो बहुत सारे लोग आकर उनको प्रणाम कर रहे थे, तो इस दुकानदार भी सोचने लगा कि मेरे बेटे को शायद ये कुछ आशिरवात दे दे तो इसका चंचल जो है, मन जो है ठीक हो जाए, तो ये जाकर बुद्ध के चरनों में जाकर गिर जाता और बोलता कि भगवान बुद्ध आप कृपा करें, मुझे बचाईए, मुझे तंगी से बचाईए, इस हालत से मुझे उभरना है, तो गौतम बुद्ध पूछते क्या हुआ है, तो बोले कि मेरा एक बेटा है, जितने सरे कस्टमर्स आते, उन सब का सामांग ये करता, वो करता, शीन लेता, ये क करता, वो करता, तंग करता, बहुत जादा, तो बोला, कस्टमर्स मेरे बेटे के डर से अब नहीं आ रहे है, मेरे पास, अब मै क्या करो, मेरे पास कोई राह नहीं है, मैं अपने बेटे को भी छोड़ने ही सकता, दुकान भी अच्छी तरह चला नहीं पा रहा हूं, मैं कैस से जिऊंगा तो भगवान बुद्ध बोले कि ठीक है मैं एक बर तुम्हारे दुकान में आना चाहता हूं तो वो गए तो भगवान बुद्ध जब उस दुकान पर गए जाकर बैठे तो बच्चा आया उनके हाथ में जो कटोरी था उसको छीनने लगा तंग करने लगा बच्चा आया जट से पगरी को उठाया लिकाला और उसको फेक दिया तो भगवान बुद्ध बोले बहुत अच्छा किया बेटा आब एक काम करो उस पगरी को उठाके ले किया बेटा किया जट चट चट से गया पगरी को उठाके उनको दे दिया दूसरे दिन भगवान ब बटब बोले कि बेटा तुम्हाम करो वो जो लकरी वहां पर रखो और उसको बाइट किलहारी से उसको काट डालो तो बेटा उसको काटने लगा तीसरे दिंद आया भगवान बुध एक पेर चोटा सा एक पेर लेके आया तो बच्चा उप्ट आप पेर को छिनने के लिए आय आप तुम्हें एक काम करो, पेर को वहाँ पर जाकर लगा लो, तो ऐसा करता आ गया, तो ऐसा करते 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 करते, वो बेटा किसी के सर से पगरी उठाना भूल गया, भगवान बुद आते, आने के बाद उसको एक काम दे देते, वो काम पे बिजी रहता, आते काम पे वियस्त रहे था, कुई ना कोई काब वो दे दे, तकरीबन ये 10-15 दिन तक चला, बाद में वो लरका किसी का पगरी छुदा भूल गया, तब भगवान बुद्ध बोले कि तुम्हारा जो ये बेटा जो है, इसको अगर तुम कोई काम दे दे तो ये करेगा, तुम कुछ नहीं रेते हो, इसलिए ये अपना मन मानी सब कुछ करता है, दोस्तो ठिक उसी तरह ये कहानी से आपको सीखना है, इंसान का मन ठिक इस तरह का होता है, अगर आप अगर मन को खाली रख देते हैं, खाली रख देते तो ये अपनी मन मानी करेगा, खाली रखोगे तो ये सब कुछ कर लेगा, जो चाहता हो कर लेगा, गलत भी कर लेगा, करना क्या है आपको, मन को काम देना है आपको, मन को कोई काम दो यार, काम दोगे तो व्यस्त रहेगा, आपके पास कोई काम नहीं है, खाली बैठे हो तो गलत सोचेगा वो, तो आपको करना क्या है, आपको खाली ही रखना आपको बस काम देना है जब खाली होता तो ये काम दो वो काम दो वो काम दो इतना व्यस्त रखो कि वो अपनी मंदमानी कर ना सकते तभी जाके आप उसको कंट्रोल कर सकते हैं भगवान बुद्ध के इस मेसेज को आपको याद करना है और इसको सबके आपको जरूर शेयर करना है कैसी लेगी जरूर कॉमेंट करके बताएगा सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब किजिए लाइक किजिए इसको सबके शाद वर्टसप और फेस्बुक के शेयर किजिए थैंकिए सो मच पूर वाचिंग नमस्कार